वहीं दुर्ग विश्वदीप स्कूल में फीस जमा नहीं किए जाने पर स्कूली बच्चों को बाहर धूप में खड़े किए जाने व परीक्षा में न बैठने दिए जाने की खबर से नाराज प्रशिक्षु आयुक्त आईएएस लक्ष्मण तिवारी ने स्कूल प्रबंधन पर लगाई फटकार। कहा, किसी भी हाल में बच्चों की परीक्षा न छूटे।
इन दिनों प्रशिक्षु आयुक्त आईएएस लक्ष्मण तिवारी दुर्ग नगर निगम क्षेत्र में अपने कार्यों को लेकर चर्चा का विषय बने हुए हैं। प्रशिक्षु आयुक्त आईएएस लक्ष्मण तिवारी के द्वारा शहर के विकास के लिए हर संभव प्रयास लगातार किए भी जा रहे हैं। इसी कड़ी में एक ऐसा वाकया हुआ जिसके कारण शहर की जनता और बच्चों में खुशियों की लहर दौड़ गई। हम बता दें कि आज से बच्चों के एग्जाम शुरू हुए हैं। कई बच्चों के पालकों ने आर्थिक स्थिति के कारण समय पर फीस का भुगतान नहीं किया और जल्दी भुगतान करने का वादा स्कूल प्रबंधन से किया, किंतु इसके बावजूद भी शहर के सबसे पुराने स्कूल विश्वदीप स्कूल के संचालकों ने बच्चों को परीक्षा हॉल से बाहर निकालकर मैदान में धूप में खड़ा कर दिया और पालकों को बुलाने के लिए कह दिया। वहीं इसकी खबर जैसे ही प्रशिक्षु आयुक्त लक्ष्मण तिवारी को लगी, वे तुरंत विश्वदीप स्कूल पहुंचे और उन्होंने स्कूल प्रबंधन से कड़े शब्दों में बच्चों के साथ इस तरह के बर्ताव पर नाराजगी जाहिर करते हुए स्कूल प्रबंधन को सख्त निर्देश दिए कि किसी भी कीमत पर बच्चों की परीक्षा ना छूटे और तुरंत बच्चों को परीक्षा हॉल में भेजा जाए। इस तरह का अमानवीय कृत्य बर्दाश्त नहीं करने की बातें उन्होंने कही। ये चर्चा का विषय बना हुआ कि फीस के मामले में पालकों से संपर्क कर समस्या की हल करने की बात कही। इन सब बातों से बच्चों के चेहरे पर तब वह मुस्कान लौटी जब उन्हें ये पता चला कि वह परीक्षा दे सकते हैं। उन्होंने जो दिल से प्रशिक्षु आयुक्त एस लक्ष्मण तिवारी को धन्यवाद दिया। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए दुर्ग से NASEEM FARUKI की रिपोर्ट।